Welcome back to Vikram tutorial. आप देख रहे हैं आपका चाहता चैनल Vikram Tutorial. जैसा कि आप लोग जान रहे हैं, मैं लगातार ला रहा हूं आपको लोग के लिए सीटेट का प्रीवियस क्वेश्चन जो कि January 2021 में पूछा गया था और ये मेरा क्वेश्चन था। मैंने बहुत सारा गलतियां किए थे और साथ ही साथ बहुत सारे सही भी किए थे। उन सारे क्वेश्चन को आप लोग को थ्रू आप लोग को आप लोग तक पहुंचाना चाहता हूं ताकि आप आने वाले जो सीटेट एग्जाम होंगे वहां बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, जो आज नए जुड़े हैं उनको बता दें कि इसके पहले मैं 15 क्वेश्चन का आंसर बना चुका हूं, मतलब बता चुका हूं। अब आते हैं 16 नंबर पे। प्रतिकूल परिस्थितियों और वंचित पृष्ठभूमि वाले अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने के लिए निम्नलिखित में कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है? अधिगमकर्ताओं से बातचीत करके उनकी आवश्यकताओं और उनके सम्मुख आई चुनौतियों को समझना, अधिगमकर्ताओं को विद्यालय के बाहर ट्यूशन पढ़ने के लिए कहना जिससे कि अध्यापक को उन पर अधिक ध्यान न देना पड़े, विद्यार्थियों को संतुलित चुनौतीपूर्ण लक्ष्यों के लिए अभिप्रेरित करना और उपयुक्त शिक्षण सहायता उपलब्ध कराना, कार्यकलापों के लिए सहयोगी समूह बनाना और विद्यालय को एक दूसरे का समर्थन करने के लिए प्रोत्साहित करना। तो यहाँ पे बोल रहा है कौन सी पद्धति प्रभावशाली नहीं है, तो प्रभावशाली नहीं है कि ट्यूशन पढ़ने के लिए कहना जिससे कि अध्यापक उन पर अधिक ध्यान देना न पड़े, तो ये बहुत ही प्रभावशाली पद्धति नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका दो आसानी से छड़ जाता है। बच्चों के अधिगम में शारीरिक स्वास्थ्य और सांवेगिक अवस्था का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है कि एक महत्वपूर्ण भूमिका है का कोई आपसी संबंध नहीं है कि भूमिका नगण्य है। मैं जो नए स्टूडेंट जुड़े हैं, जो नए हमारे दोस्त जुड़े हैं, मैं उन सभी को ये बताना चाहता हूँ कि मैं लगातार 4 बार सीटेट क्वालिफाई कर चुका हूँ और साथ ही साथ मैं 5वां बार भी दूंगा और आप लोग के साथ दूंगा और अच्छा मार्क्स से मैं पास करूंगा, ये मैं आप लोग से प्रॉमिस करता हूं। तो सबसे पहले बता दूं कि 17 नंबर का क्वेश्चन जो आसानी से अगर आप अधिगम ये लर्निंग प्रोसेस जो भी होता है, ये सांवेगिक अवस्था जैसे ही आप जाते हैं तो एक महत्वपूर्ण भूमिका होता है। तो आप अगर थोड़ा सा पढ़ेंगे और बीएड में अगर थोड़ा सा ध्यान दिए होंगे तो ये सारे क्वेश्चन आसानी से टैकल हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को प्रोत्साहित करने के लिए अध्यापिका को विद्यार्थियों की सहायता करनी चाहिए कि वह अपने मनोभावों और अभिप्रेरणों को सुव्यवस्थित कर पाए। विद्यार्थियों को उनके प्रदर्शन के आधार पर वर्गीकृत और नामांकित करके उनके योग्यता आधारित समूह बनाने चाहिए। तीसरा, विद्यार्थियों में संवाद और परिचर्चा को प्रोत्साहित करना चाहिए जिससे वे बहुप्रेक्ष्य करने में सशक्त हो। चौथा ऑप्शन है कक्षा में विविधता की उपेक्षा करके शिक्षण की मानक पद्धति को, मानक विधि को अपनाना चाहिए। इस तरह के क्वेश्चन में होता क्या है, देखिए मैंने ये गलती कर दिया है। एक्चुअली ऐसा क्या होता है कि आप आ, मतलब आप इतना स्पीड में बनाते हैं और लास्ट में जब इस क्वेश्चन को करते हैं तो थोड़ा बहुत मिस्टेक हो जाता है। मैंने क्या किया था, 1 3 4 मारा था, जबकि इसका आंसर होगा 1 एवं 3।
तो इसमें चार नहीं होगा, जबकि मैंने चार को टिक किया था। तो कक्षा में विविधता की अपेक्षा करके शिक्षण की मानक विधि विधि को अपनाना चाहिए, ये कभी भी नहीं हो सकता। ये मैंने गलती किया था क्योंकि हम लोग स्टैंडर्ड विधि ये विविधता की अपेक्षा करना चाहिए, अपेक्षा नहीं कर, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति पे ध्यान दिया जाता तो ये वाला ऐसे भी ऑप्शन नहीं होगा। तो क्वेश्चन नंबर 19 की ओर बढ़ते हैं, बढ़ते हैं और देखते हैं अधिगम एक डैश और डैश प्रक्रिया है, जटिल सक्रिय, दूसरा ऑप्शन है सरल रेखिक, तीसरा ऑप्शन सरल व्यक्तिगत और चौथा जटिल निष्क्रिय। तो अधिगम एक जटिल और सक्रिय प्रक्रिया है। अधिगम एकदम सरल नहीं है, रेखिक नहीं है, जटिल एक जटिल सक्रिय अभिक्रिया है, ठीक है, प्रक्रिया है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। अपनी कक्षा में अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषी विविधता को डैश चाहिए, टालना, उपेक्षित करना, समझना, अनदेखा करना। तो अपनी कक्षा को अर्थपूर्ण अधिगम को सुसाध्य बनाने के लिए अध्यापक अध्यापिका को अपनी कक्षा में सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, भाषिक विविधता को समझना चाहिए। इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है, कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए डैश वातावरण की रचना करनी चाहिए बजाय डैश वातावरण के। तो कक्षा में प्रभावशाली अधिगम के लिए सहयोगी वातावरण की रचना करनी चाहिए बजाय कि प्रतिस्पर्धिक वातावरण के। जितना ज़्यादा सहयोगी वातावरण होगा उतना ही आप जान लीजिए प्रतिस्पर्धिक भी हो सकता है, लेकिन हमें प्रतिस्पर्धिक पर ध्यान नहीं बल्कि सहयोगी पे ध्यान होना चाहिए। निम्नलिखित में कौन सा उदाहरण विद्यालयों को अधिगम के लिए अभिप्रेरित करने के लिए प्रभावशाली पद्धति है? पाठ उपलब्ध कराना, विशेषकर जब विद्यार्थी कोई नया कौशल सीख रहे हो, सीखने से ज़्यादा कार्य पूर्ण करने पर बल देना, वे कार्य देना जो कि बहुत सरल हो, प्रतियोगिताओं के लिए बहुत से अवसर उत्पन्न करना। तो इसका आंसर हो जाएगा, एकदम देखने से लग जाता है पी के पाठ उपलब्ध कराना, विशेषकर जब विद्यार्थी कोई नया कौशल सीख रहे हो। क्वेश्चन नंबर तेईस, बच्चों के चिंतन के विषय में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही नहीं है? बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे में स्वयं को सिद्धांतों की रचना करते हैं। बच्चे प्रतियों को स्वयं नहीं सोच सकते और अध्यापक की मूल भूमिका उन्हें जानकारी उपलब्ध कराना है। बच्चे अपने आसपास की विविध घटनाओं के बारे में संक्रियात्मक सक्रियात्मक सोच सोचते हैं और उनमें अन्वेषण की लालसा होती है। और चौथा ऑप्शन है, बच्चे अपने आसपास की वस्तुओं को जानने के लिए जन्मजात जिज्ञासु होते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, बच्चे अपने आसपास की वस्तुओं को जानने के लिए जन्मजात जिज्ञासु होते हैं। तो इस तरह से आप आंसर कर सकते हैं। देखिए मैंने गलती ये कर दिया था, ऑप्शन दो नंबर इसका करेक्ट आंसर होता है।
हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। क्वेश्चन नंबर 24 में हम देख पा रहे हैं, बच्चों का विद्यालय में असफल होना प्रस्तावित करता है कि वंचित पृष्ठभूमि वाले बच्चों में अधिगम का सामर्थ्य नहीं होता है। निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकताओं और रुचियों की पूर्ति करने में समर्थ नहीं है। साबित करता है कि इन बच्चों में आनुवंशिक पैदाइशी कमियाँ हैं और इन्हें विद्यालय से निकाल देना चाहिए। साबित करता है कि इन बच्चों में अनुवांशिक पैदाइशी कमियाँ और इन्हें विद्यालय से बाहर निकाल देना चाहिए। सूचित करता है कि अभिभावकों को भी अपने बच्चों के अधिगम में सहायता करने का सामर्थ्य नहीं है। तो एकदम आसानी से असफल होना निर्दिष्ट करता है कि विद्यालय इन बच्चों की आवश्यकता रुचियों की पूर्ति करने में असमर्थ नहीं है, समर्थ नहीं है। ठीक है, एकदम आसानी से ऑप्शन चढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 को बढ़ते हैं। समूह में एक दूसरे को पढ़ाने और सहायता करने से बच्चे स्वयं की चिंतन प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर तक पहुँच सकते हैं। बच्चों में भ्रांति उत्पन्न हो सकती है जो उनके अधिगम में हस्तक्षेप करती है। बच्चों का ध्यान भंग हो सकता है और यह एक प्रभावशाली शैक्षिक पद्धति नहीं है। बच्चों में प्रतिस्पर्धात्मक प्रवृत्ति से उत्पन्न होती है जो कि अधिगम में विघ्न रुकावट पैदा करती है। इसका आंसर हो जाएगा समूह में एक दूसरे पढ़ाने और सहायता करने से बच्चे स्वयं की चिंता प्रक्रिया पर आक्षेप कर सकते हैं और संज्ञानात्मक क्रियाकलाप के उच्च स्तर तक पहुँच सकते हैं। छब्बीस नंबर, एक डैश कक्षा में अध्यापिका अपनी शिक्षा शास्त्र व आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार परिवर्तित करती है। अध्यापक केंद्रित, प्रगतिशील, पाठ्य पुस्तक केंद्रित, परिवारवादी। जब आप लगातार इस तरह के क्वेश्चन को बनाएँगे करेंगे तो आपको तुरंत ही सोचना भी नहीं पड़ेगा कि एक प्रगतिशील कक्षा में अध्यापिका अपनी कक्षा शिक्षा शास्त्र और आकलन की विधियों को विद्यार्थियों की व्यक्तिगत जरूरतों के अनुसार पूरा करती है। हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27 और क्वेश्चन नंबर 27 मिलता है आपको, विकास की विकास के विषय में निम्नलिखित में कौन सा कथन सही है? बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएँ होती है। संसार में सभी बच्चे का विकास एक ही क्रम में और सुनिश्चित समय से होता है। विकास रुचिपूर्ण सुव्यवस्थित समूह की अवस्थाओं में पूर्व निश्चित आनुवंशिक घटकों के कारण होता है। विकास एक सरल और एक दिशीय प्रक्रिया है। इसका आंसर हो जाएगा बच्चों के विकास में बहुत सी सांस्कृतिक विविधताएँ होती है। आइए बढ़ते हैं अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मध्य बाल्यावस्था की अवधि का मुख्य प्रमाण चिन्ह कौन सा है? प्रतीकात्मक खेल का उभरना, तर्कसंगत विचारों का विकास जो कि प्राकृतिक रूप से प्राकृतिक रूप से मूर्त है, पेशी कौशल और समग्र शारीरिक वृद्धि का तेजी से विकास, वैज्ञानिक तर्क और अमूर्त रूप से सोचने की क्षमता का विकास। तो देखिए एक चीज मैं बता दूँ, जिन पियाजे का जो बाल विकास जो है, जो विकास होता है बच्चों में जो विकास होता है उसका चरण जरूर देख लीजिएगा। ये मैंने पढ़ाया, ये मैं मिस्टेक कर देता हूँ, पता नहीं एग्जाम में उतना ध्यानपूर्वक ये देखता देख नहीं पाता हूँ, मतलब समझ नहीं पाता हूँ हमको करना क्या है, तो क्योंकि मैंने इसको पढ़ा नहीं है तो ये गलती हो जाता है। तो इस तरह का अगर आपको जानकारी रहेगा तभी आप इसको सही रूप में टिक कर सकते हैं। बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय की कोई भूमिका नहीं है कि बहुत कम भूमिका, प्राथमिक कारक, द्वितीय कारक। तो आपको पता है कि बच्चों के समाजीकरण में विद्यालय द्वितीय कारक है, जबकि परिवार प्राथमिक कारक है। आइए बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में किस मनोवैज्ञानिक ने प्रस्तावित किया कि बच्चों के चिंतन गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है? जीन पियाजे, Lev Vygotsky, Howard Gardner, Lawrence Kohlberg. ये मैंने क्या पता नहीं कैसे गलती कर दिया, जबकि हमको पता है कि बच्चों के चिंतन में गुणात्मक रूप से वयस्कों की अपेक्षा अलग होता है, ये जीन पियाजे ने कहा था। तो इस प्रकार से आज हम लोगों ने तीस क्वेश्चन कंप्लीट कर दिए पेडागोजी का। और आ, मेरा Vikram Tutorial चैनल पे आप लोग देख सकते हैं कि मैं सारे क्वेश्चन को एक एक करके कंप्लीट कर रहा हूँ। तो सीटेट का जो क्वेश्चन आया था वन टू फाइव और सिक्स टू एट का पेडागोजी मैंने कंप्लीट कर दिया आज के वीडियो में। और अब मैं आप लोग को हिंदी, इंग्लिश ये सब का भी लेके आऊँगा, तो आप लोग वीडियो को देखते रहें, खुश रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें और कंटिन्यू हमारे चैनल से बने रहें, क्योंकि आने वाले दिन में आप लोगों को सीटेट का अलग से वीडियो प्रोवाइड करूंगा, जिससे कि आप एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा नंबर ला सकें मैं और आप एग्जाम एक बार में क्वालिफाई कर सकें, मैं दावा के साथ बोलता हूँ, और अच्छे मार्क्स से। तो thank you very much video देखने के लिए। इसी प्रकार आप लोग चैनल से बने रहेंगे, हमेशा खुश रहेंगे और लगातार मेहनत करते रहेंगे।